नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत साथियों। और आज 19 दिसंबर 2023 की लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों। मध्य प्रदेश के नियम सही हाई कोर्ट ने ऐसा दोस्तों फाइनल जजमेंट दिया है। उन्होंने बताया दोस्तों कि दूसरे राज्यों में से अगर कोई मध्य प्रदेश में कोई महिला की शादी हो जाती है तो उन्हें नौकरी में आरक्षण नहीं दिया जाएगा। यानी अगर कोई एस मान लेते हैं कोई ओबीसी लड़की है और अगर वो मध्य प्रदेश में किसी ओबीसी लड़के से शादी करती है या मान लेते हैं किसी भी कैटेगरी से शादी करती है, एसटी, एससी, ओबीसी किसी भी कैटेगरी से, तो वो जिस स्टेट में शादी करेगी उस कैटेगरी की जो है उस पर वो नहीं उसका काउंट होगा आरक्षण, उसका आरक्षण उसी कैटेगरी में काउंट होगा जिस राज्य में वो जन्म ली है। यानी दोस्तों राज्य बदल जाने से आपकी कैटेगरी नहीं बदलेगी, आपका आरक्षण नहीं बदलेगा। दोस्तों मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने एक अहम फैसले में कहा है कि मध्य प्रदेश में राज्य से बाहर के आरक्षित वर्ग की महिलाओं को यहाँ मध्य प्रदेश में शादी करने पर नौकरी में आरक्षण का लाभ जो है नहीं मिलेगा। प्रदेश से बाहर के ओबीसी, एससी, एसटी वर्ग की महिलाओं के आरक्षण के लाभ से वंचित किए जाने पर केंद्र और मध्य प्रदेश सरकार के नियमों को असंगत बताते हुए हाई कोर्ट में चुनौती दी गई थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया। दोस्तों दरअसल राजस्थान की रहने वाली सीमा सोनी ने याचिका में बताया था कि उसकी नीमच में शादी हुई, लेकिन उसे प्राथमिक शिक्षक चयन में ओबीसी वर्ग का लाभ नहीं दिया गया। क्योंकि दोस्तों आप खुद समझ सकते हैं कि वो ओबीसी कैंडिडेट है सीमा सोनी, लेकिन ये राजस्थान में उन्हें ओबीसी का प्रमाण पत्र है। जब ये MP में जो है प्राथमिक शिक्षक भर्ती में जब इनका सिलेक्शन प्रोसीजर जब होता है तो दोस्तों इन्हें जनरल में काउंट कर लिया गया है। क्यों? अदर स्टेट को जनरल में काउंट करता है। लेकिन इनका क्वेश्चन था कि मैं तो ओबीसी थी और MP में ओबीसी से ही शादी की हूँ, उनके जो हस्बैंड जी हैं वो भी ओबीसी हैं, तो बोले मुझे ओबीसी का आरक्षण मिलना था। लेकिन हाई हाई कोर्ट ने कहा नहीं, आपको ओबीसी आरक्षण नहीं मिलेगा, आप जनरल कोटा में जाएंगी, क्योंकि आपको ओबीसी आरक्षण राजस्थान में मिलेगा ना कि मध्य प्रदेश में। यानी जो दोस्तों ये बहुत बड़ा जो है इसमें जो है आर्टिकल शायद तक मुझे लगता है वन फोर फोर का यहाँ पे जिक्र किया गया है, आर्टिकल मुझे भी क्लियर नहीं है, बट इसमें ये बताया गया है कि जगह बदल जाने पर आरक्षण नहीं बदलेगा, है ना, कैटेगरी नहीं बदलती। ये तो एक प्रकार का भेदभाव हो गया कि राजस्थान में आप ओबीसी कैटेगरी का आरक्षण और मध्य प्रदेश में आके आप जो है फिर से ओबीसी लेंगे, है ना, तो ऐसा नहीं होगा। आप ओबीसी हैं, आप ओबीसी रहेंगे। अगर आपको ओबीसी का आरक्षण मध्य प्रदेश में आकर के फिर ओबीसी देंगे तो वो भेदभाव हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अदर स्टेट जनरल में काउंट होता है, जो नियम होता है उसी नियम के अकॉर्डिंग जो है सारी चीज़ें की गई हैं शिक्षक भर्ती में। और ये प्राथमिक शिक्षक भर्ती से जुड़ा मामला था दोस्तों, जिसे बहुत बड़ा अपडेट है। महिलाओं को उसी राज्य में जहाँ की वो निवासी हैं वहीं का आरक्षण मिलेगा। स्टेट बदल जाने से जो है और दूसरे जो है कैटेगरी में शादी करने से उनका आरक्षण नहीं बदलेगा, वो जिस कैटेगरी की है उसी कैटेगरी में उन्हें रिजर्वेशन मिलेगा। यानी एक बार जहां का उनका जाति प्रमाण पत्र बन चुका है उन्हें उसी जाति का फायदा मिलेगा, ना कि जाति बदलने के बाद जो उसका आरक्षण मिलने वाला। दोस्तों ये बड़ी अपडेट थी। इस प्रकार से अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े। धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।